प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम से आपको नमस्कार। Powervision टेलीविजन चैनल के द्वारा ये जो प्रोग्राम है आशीष संदेश में आपका स्वागत है। परमेश्वर आपको बहुत आशीष दे। आज आप ये जो संदेश सुन रहे हैं, ये आपका जीवन के लिए एक ऐसा अनुभव परमेश्वर देगा इस संदेश के द्वारा, ताकि आप जीवन भर इसको याद कर सकते हैं। परमेश्वर आपका जीवन में कुछ करने वाला है, विश्वास करिए। बोलिए अपने आप को, जी हाँ जरूर, क्यों नहीं। अपना वचन के द्वारा सब कुछ बनाने वाला परमेश्वर का वचन आप सुन रहे हैं। जी हाँ, जीवित परमेश्वर का वचन आप सुन रहे हैं। प्रभु यीशु आपसे बात करेंगे हमारे द्वारा। जी, हम लोग इंस्ट्रूमेंट्स हैं, है ना। हमको याद है गांव में आ, जो लोहा का सामान जो बनाते हैं ना, उनके पास हथौड़ी रहता है। वो बार बार उस हथौड़ी से उस लोहा में मारते हैं और देखते हैं, फिर उसको आ, आ, जो आग में रखते हैं और हथौड़ी से मारते हैं। फिर पानी उनके पास रहता है, पानी में उसको रखते हैं, फिर उठाते हैं, फिर मारते हैं, जब तक उन्होंने जो शेप उस जो भी सामान वो उस लोहा से बना रहे हैं, वो शेप पक्का आने तक ये प्रोसेस होता रहता है। जी हाँ प्यारो, परमेश्वर का एक उपकरण है हम। तो परमेश्वर आपसे बात कर रहे हैं, हम एक केवल उनका हाथ का एक हथौड़ी के समान एक उपकरण है। कौन बात कर रहे हैं? परमेश्वर आपसे बात कर रहे हैं। हमको याद है हमारा एक, एक भाई ने हमको बताया, बहुत निराशा में था वो, बहुत निराशा में। कभी हम आपको उनका गवाही सुनाएंगे, उनको हम बुलाएंगे, वो अपना गवाही बोलेगा तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। उन्होंने बोला बहुत निराशा था, उनका बिजनेस था, ईटा का बिजनेस था, शायद अच्छा नहीं चल रहा था। उन्होंने सोचा बैठ कर थोड़ा टेलीविज़न देखेंगे, और वहाँ पर एक मसीह संदेश, यीशु मसीह का संदेश आया और उनको अच्छा नहीं लगा, दूसरा में गया। लेकिन उन्होंने हमको बताया वो बात है, उसमें भी यही संदेश और बताया अब चैनल मत हटाइए, अगर आप चावल चैनल हटाएगा तो उसमें भी आप ये सुनेंगे। और वो सुना, उन्होंने सोचा क्या बोल रहे, थोड़ा सुनते हैं। उस दिन उनका जीवन का ऐसा एक मौका बन गया, वो कभी उस दिन को भूल नहीं सकता। इसलिए हमने आपको बताया आज एक ऐसा दिन आपके लिए हो सकता है जो आप जिंदगी भर इस दिन को याद रखेंगे। आप क्यों इस टेलीविजन का चैनल के सामने बैठे हैं? क्यों आप इस यूट्यूब के द्वारा इस प्रोग्राम को देख रहे हैं? क्या ऐसा ही? बिल्कुल नहीं। परमेश्वर का एक योजना है आपके लिए। परमेश्वर आपसे बात करना चाहते हैं। जी हाँ, तो वो भाई बताते हैं उस दिन निराशा में भरा हुआ उनका जीवन में यीशु मसीह का आशा पहुंच गया, उनका जीवन बदल गया। अभी वो प्रार्थना में आते हैं, प्रार्थना में आते तो मुझको लगता है हर बार वो आते हैं तो डब्बा भर मिठाई लेकर आते हैं। उनका जीवन में इतना खुशी, इतना आनंद प्रभु ने दिया है, प्रभु यीशु ने दिया है। जी प्यारो, आज परमेश्वर आपके लिए ठहराया हुआ वक्त है, दिन है, ये विश्वास करें। हम आपके लिए परमेश्वर का वचन से एक भाग पढ़ना चाहते हैं। मरकुस रचित सुसमाचार उसका नौ अध्याय का तैंतीस पद से ध्यान से सुनिएगा। यीशु मसीह के बारे में फिर वे कफरनहूम में आए और घर में आकर उसने उनसे पूछा, रास्ते में तुम किस बात पर विवाद कर रहे थे? वे चुप रहे, क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में ये वाद विवाद किया था कि हम में से बड़ा कौन है। तब उसने बैठकर बारहों को बुलाया और उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने। और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया और उसे गोद में लेकर उस उनसे कहा, जो कोई मेरे नाम से ऐसे बालकों में से किसी एक को भी ग्रहण करता है वह मुझे ग्रहण करता है। परमेश्वर का नाम का महिमा हो, प्रभु का नाम का महिमा हो। देखिए इधर लिखा है, घर में आकर उन, उसने उनसे पूछे, रास्ते में तुम किस बात पर विवाद कर रहे थे? वे चुप रहे, उन्होंने कुछ कहा नहीं। लेकिन तब यीशु ने उनको बुला करके उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने।
प्यारो, बात यह है, ये चेले लोग यीशु के सामने, यीशु के चेले के बारे में इधर लिखा है, चेले यीशु मसीह के सामने आपस में ये वाद विवाद नहीं किया, हम में से बड़ा कौन है। इसलिए यीशु ने पूछा तुम लोग क्या बात कर रहा था। वो चुप रहे, इधर लिखा है। लेकिन इसके बाद यीशु ने उनको बुला करके जिस बात के लिए वो विवाद वाद विवाद कर रहा था उसके लिए उनको यीशु ने सलाह दिया। क्या समझ रहे हैं आप प्यारो? चेलों को यीशु, चेलों ने यीशु को नहीं बताया, लेकिन यीशु मसीह उनका हर एक बात समझ लिया, जान लिया। आज आपका जीवन का हर एक बात जानने वाला प्रभु यीशु मसीह। हो सकते है आप दुनिया में किसी को नहीं बोल सकता, आप किसी को बोला नहीं होगा, आप हृदय का भीतर में छिप कर छिपा कर रखा हुआ बात भी जानने वाला प्रभु यीशु। दो बात आप याद करिएगा, ध्यान दीजिएगा, इस बात को आप जान लीजिएगा। आप इस दुनिया में किसी को नहीं बोल सकता ऐसा दुख की बात, ऐसा कष्ट की बात, ऐसा बातें दूसरे से बोलने से फायदा नहीं। दूसरे को बोलने से हंसेगा, दूसरे का, दूसरे को बोलने से आपका, आपका आ, टट्टा उठाएगा। ऐसी बातें आपका जीवन में होगा, उसके कारण आप परेशान होगा। किसको बता दो, कौन मेरा मदद करेंगे, कौन मुझको इस उलझन की परिस्थिति से कौन मुझको निकालेगा। अगर ऐसा आप आज सोचते हैं तो आज यीशु मसीह का वचन आपको कहते हैं, प्यारो, आपका हर एक बात आप उनसे बता सकते हैं, क्योंकि आप बताने से पहले भी आपका हर एक बात को वो जानते हैं। हो सकता है आप आपका जीवन में कुछ कठिनाई से गुजरते होंगे, हो सकते है आप कुछ परेशानी से गुजरते होंगे, लेकिन आप याद रखिएगा प्यारो, वो कठिनाई से, वो परेशानी से आप गुजरते हैं। इस दुनिया में कोई आपका मदद नहीं कर पा रहे, लेकिन आप यीशु मसीह को अपनी बात को बता दे, वो आपको मदद कर सकते हैं। ऐसा कोई भी बात नहीं है इस दुनिया में जिसका उस समस्या का, जिस समस्या का समाधान यीशु के पास नहीं है। ऐसा कोई भी समस्या इस दुनिया में नहीं है। सबसे बड़ा समस्या क्या है? मृत्यु का समस्या। यीशु मसीह के बारे में परमेश्वर का वचन क्या बताते हैं प्यारो? वो मृत्यु को जीत लिया है। यीशु मसीह को मार दिया गया क्रूस पर और एक कब्र में रखा गया, और वहां का सरकार ने ऐसे लोगों को खड़ा कर दिया ताकि उनका लाश भी लेकर कोई न जाए।
क्योंकि उस समय यीशु के बारे में, यीशु का विरोध में कुछ लोग उस प्रकार काम कर रहे थे। लेकिन आपको मालूम है, तीन दिन हो गया, तीन दिन हो गया। यीशु जब जीवित था, यीशु ने कई बार बताया था, मैं सारे मानव जाति के लिए, सारे मनुष्य के लिए मैं मेरा प्राण दे दूंगा। प्राण देने का मतलब क्या है आप पूछेंगे। प्यारो, परमेश्वर का वचन कहता है पाप का दंड मृत्यु है। मेरा और आपका पाप के कारण मुझको और आपको मृत्यु सहना था, लेकिन यीशु मसीह मेरा और आपका पाप का दंड वो सह लिया। तो फिर वो जीवन में कैसा वापस आया? अगर मैं मरता, मेरा पाप के लिए मरता और मैं वापस नहीं आता। यीशु मरा, यीशु वापस आने का चांस क्या है? प्यारो, यीशु ने कभी पाप नहीं किया। पाप से वो अज्ञात था। प्रभु का वचन में लिखा है, जो पाप से अज्ञात था परमेश्वर ने उनको पाप ठहराया मेरे लिए और आपके लिए। इसलिए जिसने पाप नहीं किया था और वो परमेश्वर का पुत्र बनकर इस संसार में आया, वो मृत्यु को जीत लिया। जीवन का सबसे बड़ा समस्या मृत्यु का समस्या है, सही है ना? एक परीक्षा में फेल होने से बड़ा समस्या वो है, एक सिर दर्द से बड़ा समस्या वो है, आपका आर्थिक समस्या से बड़ा समस्या है मृत्यु का समस्या। हाँ प्यारो, मृत्यु दुनिया का सबसे बड़ा समस्या है, लेकिन क्रूस पर यीशु ने मृत्यु को भी हरा दिया। तो आपका जीवन का सबसे बड़ा समस्या का भी निदान यीशु मसीह के पास है। चेले लोग यीशु को नहीं बोला क्या समझ, क्या बात कर रहा था, लेकिन यीशु सब कुछ जान लिया। आपका जीवन का हर एक छोटा बड़ा सारे बातों को जानने वाला परमेश्वर है। जी हाँ, आप इनसे, इनसे छिपा कर रखने की जरूरत नहीं, आप ऐसा रख नहीं सकता। और आपका, आपका समस्या, आप जहां पर अभी बैठे हैं ना, उस प्रभु यीशु मसीह को आप बता सकते हैं, आपका मन में बता सकते हैं, मन मन में आप बता सकते हैं। वो आपको जानने वाला परमेश्वर, आपको सहायता करने वाला परमेश्वर, आपको नया जीवन देने वाला परमेश्वर, आपका उस परेशानी से आपको बचाने वाला परमेश्वर। दूसरा एक और बात है, ये लोग जो किया ना, अच्छा काम नहीं किया। यीशु के साथ चलते हैं, लेकिन फिर भी आपस में क्या है, मैं बड़ा कौन है, ये वाद विवाद हो रहा था। जी हाँ प्यारो, अगर हमें से कोई गुप्त पाप की बात है, अगर कुछ ऐसी बात है जो हम दूसरे को बताने से अच्छा नहीं होगा, जी अगर ऐसा कोई पाप का जीवन हमारा है तो उसको, उसको हम छिपा नहीं सकता। यीशु मसीह सब कुछ जान रहे। इधर देखिए, चेले लोग छुप रहे, लेकिन यीशु मसीह जान लिया वो क्या बात कर रहा था। यीशु मसीह जान लिया। प्यारो, मेरा उठना बैठना यीशु मसीह जानता है, परमेश्वर जानता है। मेरा हर पल मेरा जीवन में क्या हो रहा है, मेरा सोच विचार में क्या है, मेरा हृदय में क्या बात है, ये सब कुछ जानने वाला है आपका परमेश्वर, मेरा परमेश्वर। इसलिए अगर हम गुप्त रीति में भी अगर कोई पाप हमारा जीवन में है, हम उसको छोड़ दें। उसको छोड़ने का तरीका क्या है? परमेश्वर का वचन कहता है हम हमारा पाप को अंगीकार करें और हम उस पाप के लिए परमेश्वर से माफी मांगे और हमेशा के लिए उसको छोड़ दे और उस प्रभु का पीछे चलने का निर्णय लेते हैं तो परमेश्वर का वचन कहते हैं वो उद्धार है, मुक्ति है, छुटकारा है। इसके लिए कितना खर्च है? कोई खर्च नहीं, कर्ज सब चुका दिया गया है। कौन? यीशु ने कर्ज चुका दिया है। प्राण प्यारो, आखिरी बूंद तक यीशु ने 2000 साल पहले अपना लहू हमारे लिए बहाया है। जी हाँ, आपके लिए यीशु ने अपना लहू अब बहा दिया है। प्रभु का धन्यवाद हो। हमको अभी क्या करना है? वो पाप को समझना है, जानना है, उसको अंगीकार करना है, उसको छोड़ देना है। एक और बात इधर देखिए, यीशु मसीह क्या सिखा रहे हैं। देखिए यीशु मसीह क्या सिखा रहे हैं। अक्सर हम देखते हैं दूसरे से, आ, दूसरे को गिराकर भी आगे बढ़ना है, दूसरे के द्वारा हमारा सेवा होना है, दूसरे को गिराकर भी हमको आगे बढ़ना है। लेकिन यीशु मसीह का टीचिंग थोड़ा देखिए प्यारो, यीशु मसीह क्या बता रहे हैं थोड़ा देखिए। लिखा है, यदि कोई बड़ा होना चाहे, यदि कोई बड़ा होना चाहे, कोई अगर बड़ा होना चाहे, यीशु मसीह का सलाह क्या है? तो सबसे छोटा और, अ, सबका सेवक बने। प्यारो, अगर हमें से कोई बड़ा होना चाहते हैं तो यीशु मसीह का वचन क्या बता रहे हैं, यीशु मसीह का सलाह क्या है? बड़ा होने का मतलब सबसे छोटा होना और सबका सेवक, सेवा करना, सबके लिए सेवक बने। प्यारो, हमारा व्यक्तिगत जीवन का शांति का वातावरण का रहस्य, हम सोचते हैं हमसे बड़े हो जाएंगे तब सब अच्छा हो जाएगा है, लेकिन प्रभु का वचन कहता है अगर तुम बड़ा होना चाहता है तुम छोटा हो जाओ, तुम सबका सेवक बनो। प्यारो, आपका जीवन में शांति आनंद होने के लिए तरीका प्रभु का वचन कहता है यही है। परिवार में, परिवार में पति पत्नी सोचते हैं मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं, सोचेगा तो क्या होगा? बहुत सारे परिवार टूट जाता है इसी के कारण, इसी के कारण। पति सोचते मैं बड़ा हूं, पत्नी सोचते मैं बड़ा हूं। लेकिन परमेश्वर का वचन क्या कहते हैं? पति पत्नी को आपस में प्रेम रखो, आपस में आदर करो। तुम बड़ा है सोचते तो तुम छोटा हो। अगर पति आप सोचते मैं बड़ा हूं, प्रभु का वचन कहता है आपको आपका पत्नी का सेवा करना है।
आपका पत्नी का सेवा करना है। इसलिए जब विवाह होता है तब परमेश्वर का दास पति से बोलते हैं, मैं इनका देखभाल करते हुए जीवन भर विश्वास योग्यता के साथ रहेंगे। और परमेश्वर का वचन में लिखा है भी है, इफिसियों का पत्री 5 अध्याय में, जैसा मसीह ने कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को दे दिया, उसी प्रकार पत्नी से पति प्रेम करना, यही सेवा। सेवा क्या है? सबसे बड़ा सेवा क्या है? जान देने से बड़ा सेवा क्या है? जी हाँ, जी हाँ, जिस ऑर्गेनाइजेशन में हम हैं उस ऑर्गेनाइजेशन में जहां पर भी हो, बिजनेस हो, जहां पर कोई कहीं पर भी हो प्यारो, दिस इज द मेथड, यही है तरीका। आप होगा मैनेजिंग डायरेक्टर होगा, मैनेजर होगा, सुपरवाइजर होगा, कोई भी होगा, शासन करने के लिए नहीं है। काम अच्छा होना है, डिसिप्लिन स्वरा होना है, कभी-कभी डिसिप्लिनरी एक्शंस होना है, लेकिन हम डिसिप्लिनरी एक्शन लेने के लिए मैनेजर नहीं बना। हम सबका ऊपर, आ, सबका ऊपर शासन करने के लिए, उनको, उनको, उनको पनिशमेंट देने के लिए हम, हम, हम डायरेक्टर नहीं बना, उनका सेवा करने के लिए। कितनी अच्छी बात है प्यारो, उनकी सेवा करने के लिए। जी, देश का उन्नति का रहस्य है सेवा करने के लिए। हमारे पॉलिटिकल लीडर्स, सीनियर ऑफिसर्स, जब सच में देश का सेवा करने के लिए एक एक जन, चाहे जो रूलिंग करते हो, चाहे जो अपोजिशन में हो, ये सोच जब रखते हैं ना, हमारा देश तरक्की पाएंगे, उसका भी रहस्य वही है। यीशु ने कहा था है, तुम, तुम बच्चे, एक बच्चे को बुला करके यीशु बोलता है, इनको स्वीकार करो ना। देखो ह्यूमिलिटी, नम्रता, बच्चा का स्वभाव क्या है? नम्रता और, आ, ओरिजिनलिटी। वो, वो कोई, कोई नाटक नहीं करते। छोटा बच्चा का वो दिखावटी का नहीं, दिखावटी नहीं करते। और डिपेंडेंस, वो हमेशा अपना माता पर भरोसा करते, पिता पर भरोसा करते, कुछ भी खतरा आने पर दौड़कर मम्मी के पास चले जाते हैं। प्यारो, आपका जीवन का हर परेशानी में आप भी उस प्रभु के पास जा सकते हैं। हम नम्रता से जिए, हम दिखावटी की, मुखौटा की बातें छोड़ दे और हम उस परमेश्वर पर भरोसा करें, तो प्रभु हमको आशीष देंगे। आइए हम प्रार्थना करेंगे। प्यारो, आज आपका जीवन का क्या स्थिति है परमेश्वर जानते हैं। आज परमेश्वर आपसे बात किया है, परमेश्वर आपसे बात कर रहे हैं, आपका जीवन को वो छू रहे हैं। जी हाँ, प्रभु यीशु आपका जीवन को छू रहे हैं, आपका दिल को छू रहे हैं, आपका दिमाग को छू रहे हैं, आपका परिवार में वो उनका काम हो रहा है। जहां पर आप काम करते हैं वहां पर उनका काम हो रहा है। आपका डर भय यीशु मसीह दूर कर रहे हैं।
आज प्रभु यीशु मसीह की आशीष आपका जीवन में, आपका परिवार में, आपका भविष्य के लिए। जी हाँ, परमेश्वर आपको दंड देने के लिए नहीं बल्कि आशीष देने के लिए बुलाया है। परमेश्वर के आशीष, परमेश्वर के आशीष का मतलब इस दुनिया का धन दौलत वो नहीं है। प्रभु उनका वचन कहता है, खाने के लिए, अ, कपड़ा, खाना है तो तृप्त रहो, संतुष्ट रहो। एक सर्वे कहता है दुनिया का सबसे बड़ा आनंद भी एक हफ्ता का है। एक हफ्ता, एक हफ्ता के बाद हम अगला आनंद ढूंढेगा। प्यारो, सबसे बड़ी बात है वो परमेश्वर हमारा जीवन में, हमारा दिल में, हमारा दिल में, हमारा दिल में आपके सारे बातों को जानने वाला परमेश्वर, आप कुछ भी छिपा नहीं सकता है। आज आपका जीवन को समर्पण करें। आइए हम मिलकर प्रार्थना करें। हे पिता परमेश्वर, हमारा दर्शक के लिए हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु जी, वो घुटना टेके हुए मन में आ वो आपसे बात कर रहे हैं परमेश्वर, आप उनको स्वीकार करें, उनका जीवन में काम करे यीशु मसीह के नाम से। परमेश्वर के अनुग्रह उनका जीवन में हो, उनका, उनका, उनका परिवार में हो, उनका काम में हो। परमेश्वर जी, सारे निराशा की बातें जाते रहे, परमेश्वर के आशीष उनके लिए। धन्यवाद प्रभु प्रार्थना सुनने के लिए। बीमारियां जाते रहे, बीमारियां जाते रहे यीशु के नाम से। धन्यवाद। चमत्कार हो, चमत्कार हो, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। परमेश्वर आपको आशीष दे। आपका प्रार्थना विषय हमको बताइए टेलीफोन पर, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। हमारा प्रार्थना दल प्रार्थना करेंगे। परमेश्वर आपका जीवन में आश्चर्य कर्म करेगा। God bless you.
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सबों को जय मसीह। मेरा नाम इमानुएल तिर्की है। मेरा जन्म एक मसीही परिवार में हुआ और मसीही शिक्षा के अनुसार मेरा पालन पोषण किया गया और मैं मसीही शिक्षा को अपने जीवन में बहुत ही गहरी रीति से सीखने का प्रयास किया। और जहाँ तक मेरा समझ है और मेरा सोच है, मैं ये समझता हूँ कि जितना एक मसीही को परिपक्व होने के लिए जानकारी होना चाहिए उतना जानकारी मैंने प्राप्त किया है। और मेरे जीवन के उन समयों में जबकि मैं एक अकेला, एक अकेला एक युद्धक रूप के रूप में अपने जीवन में जब मैं लड़ाई लड़ता था, उस वक्त भी मैंने प्रभु के सामर्थ्य को, प्रभु के उस जीवन को अपने अंदर से प्रकट रूप से देखने का अवसर भी मिला है। इसलिए मैं कह सकता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह सचमुच हमारे जीवन का रक्षक है। परंतु जब इंसान अपने जीवन के और बाहर के लोगों में अंतर करना शुरू करता है, तब इंसान को पता चलता है कि वो इंसान सचमुच किस स्तर में पाया जाता है। और आप जानते हैं कि हर एक जवान अपनी जवानी के समय में सब प्रकार की लालसाओं को, अभिलाषाओं को और सुख भोग को का आनंद उठाना चाहता है। वही उसी प्रकार मेरा भी एक जीवन था। जब मैं उन्नीस सौ छियानवे में जब मेरा समय आया मैट्रिक का परीक्षा देने का, उस वक्त मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा चुनाव था कि मैं उस युद्ध को जीत लूं। और आप जानते हैं कि हमारे समयों में मैट्रिक का परीक्षा दे करके पास हो जाना एक बहुत बड़े युद्ध को जीत लेने के बराबर होता था। इसलिए मैं भी उन्नीस सौ छियानवे में परीक्षा में ज़रूर सम्मिलित हुआ, परंतु किसी कारणवश मैं पूरा एग्ज़ाम नहीं दे पाया और निष्कासित किया गया। परमेश्वर के साथ मैंने एक बिजनेस किया, एक व्यापार रखा कि यदि परमेश्वर, यदि आप मुझे इस युद्ध में विजय दिलाएंगे तो मैं आपके पीछे चलूँगा, यदि आप मुझे हराएंगे तो मैं आपको छोड़ दूँगा। इस कारण इस ये बात बोल करके मैं प्रार्थना किया और उन्नीस सौ संतानवे में मैंने परीक्षा दिया और मैं अच्छे नंबरों से मैट्रिक का परीक्षा पास किया। तो मैंने सोच लिया कि मैं तो युद्ध जीत चुका हूँ, अब मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है। और मैं उस बात को भूल गया और अपना जीवन आगे की ओर जीने लगा। ज्यों-ज्यों मैं संसार की ओर बढ़ता चला गया, समस्याएं, परेशानी, मुसीबतें उतनी ही बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई और मेरा जीवन एक ऐसे मुकाम पर पहुंच गया जहां मुझे चुनाव का कोई ऑप्शन बचा ही नहीं था, क्योंकि मैं एक ऐसे दहलीज पर पहुंच चुका था जो मुझे जीवन या मृत्यु की ओर ले जाता। तब मैंने अपने जीवन में टटोला, कहाँ मैंने चूक किया, किस कारण से मैं आज इस स्थान तक पहुंच चुका हूं। जब मैंने अपने जीवन में मूल्यांकन करना शुरू किया तो मुझे पता चला जिस दिन से मैंने उस जाने हुए परमेश्वर को अनजान बनकर उसके साथ जीना शुरू किया, तब से मेरे जीवन में ये समस्याएं आना शुरू हो गई। और जब मैंने इसका मूल्यांकन करके पाया तो मुझे लगा मैं परमेश्वर से बहुत दूर चला गया हूँ। और उस समय मेरे पास चुनाव के कोई भी पॉइंट बचे नहीं थे, इसलिए मुझे एकमात्र परमेश्वर ही नज़र आया जो मुझे मेरे जीवन को बचा सकता था, या यूँ कहें मेरे जीवन का अंतिम चुनाव मात्र प्रभु यीशु मसीह ही बच गया था। उस समय मैंने अपने जीवन को हर रीति से जांचते और परखते हुए मैंने यह निर्णय लिया कि मुझे अब क्या करना है और क्या नहीं। तब मैंने अपने जीवन में एक निर्णय की ओर आगे बढ़ा और यह निर्णय मेरा 2002 में मुझको लेना पड़ा कि मैं संपूर्ण जीवन परमेश्वर के साथ जीऊँ या संपूर्ण जीवन संसार के साथ जीऊँ। उस समय मैंने परमेश्वर से एक विनती की, परमेश्वर यदि मेरे जीवन को तू फेर दे तो मैं जीवन भर आपके साथ साथ चलूँगा और अपने जीवन को, अपने परिवार को मैं आपको प्राथमिकता देते हुए, आपको प्रथम स्थान देते हुए मैं अपना जीवन बिताऊंगा। उस जिस दिन मैंने यह निर्णय लिया, परमेश्वर के सम्मुख प्रार्थना किया, उस दिन से आज तक मेरे जीवन में सब कुछ प्रभु की दया से अच्छा चल रहा है। प्रभु ने मुझे जहाँ से मैं गिर गया था उस स्थान से उठाकर मुझे फिर से चट्टान पर खड़ा किया और जिन लोगों में मेरी बदनामी हुई थी उन्हीं लोगों में परमेश्वर ने मेरे नाम को शुमार किया और आज मुझे अपनी सेवकाई में परमेश्वर इस्तेमाल कर रहे हैं। हम मैं परमेश्वर को हृदय से धन्यवाद देता हूँ। परमेश्वर आप सबों को आशीष देवे। धन्यवाद।